Hello students, IB technical classes के अंदर आप सबका स्वागत है। इससे पहले हम लोग neutral grounding सिस्टम के बारे में बात कर रहे थे, जिसका एक फर्स्ट टॉपिक हम बात किया था, जिसके अंदर हम लोग अनइंसुलेटेड neutral grounding की बात किया था। यानी जब हम लोग न्यूट्रल को ग्राउंड नहीं कर रहे हैं तो उस समय क्या स्थिति होगी, फेजर डायग्राम किस तरह से बनेगा, सर्किट किस तरह से बनेगा, वो सारी बात किया था, जो आपका neutral grounding से रिलेटेड एक पार्ट था। आज हम लोग neutral grounding के एडवांटेज की बात करेंगे, यानी यदि न्यूट्रल को ग्राउंड कर दिया जाता है तो उसका क्या बेनिफिट होगा, क्या एडवांटेज होगा, वो हम लोग जानेंगे। तो ऑलरेडी हम लोग अनग्राउंडेड न्यूट्रल सिस्टम को देख चुके हैं, किस तरह से फॉल्ट की स्थिति में क्या होता है, नॉर्मल स्थिति में क्या होता है, वो सारी बात किया था। तो उसको एक बार फिर से हम लोग रिवीजन कर ले रहे हैं और उसके बाद फिर हम लोग आगे चलेंगे। तो उसके अंदर हम लोग क्या देखा था, तो हम लोग एग्जाम्पल के तौर पे लिया कि आपका अल्टरनेटर लगा हुआ है, इसकी थ्री फेस वाइंडिंग है, आर वाई बी से डिनोट किया जा रहा है, और हमने दिखाया था कि इसका जो कॉमन पॉइंट है यानी न्यूट्रल पॉइंट है वो ग्राउंडेड नहीं है। नहीं है तब क्या हो रहा था, हम लोग उसकी बात कर रहे हैं, रिवीजन कर ले रहे हैं एक बार, और फिर ग्राउंडेड रहेगा तो क्या एडवांटेज होगा उसको देखेंगे। तो जब neutral ग्राउंडेड नहीं था तो हमने देखा कि ईच फेज और अर्थ के बीच में क्या बन जा रहा था, एक कैपेसिटर फॉर्म हो जा रहा था और उसके अक्रॉस करंट फॉर्म आपका फ्लो हो रहा था। इसी तरह आपका वाई फेज और ग्राउंड के बीच में आपका एक आपका कैपेसिटर फॉर्म होगा, इसी तरह बी फेज और ग्राउंड के बीच में अर्थ के बीच में हो जाएगा। लेकिन हम लोग फिर क्या कंसीडर किया था, कंसीडर किया था कि आपका किसी एक फेज के अंदर फॉल्ट हो जा रहा है। तो हम लोग मान लिया कि बी फेज के अंदर यदि फॉल्ट हो जा रहा है तो उस समय क्या हो जाएगा, तो उस समय आपका जो बी फेज की पोटेंशियल है, वोल्टेज की वैल्यू है, वो ज़ीरो होगा, और रिमेनिंग जो टू फेज है इसका जो वोल्टेज था यानी फेज वोल्टेज था वो लाइन वोल्टेज के इक्वल हो जाएगा। क्यों इक्वल हो जाएगा, क्योंकि हम लोग यहाँ पर जो अर्थ कंसीडर कर रहे हैं ये अर्थ से एक्चुअली कनेक्टेड है नहीं। तो ये किससे, अगर बी फेज आपका अर्थ से हो गया तो अब यहाँ पर जो वोल्टेज अपेयर होगा वो कौन सा वोल्टेज होगा, वी इस कैपेसिटर के अक्रॉस जो वोल्टेज अपेयर होगा वो वी आर बी हो जाएगा। वी आर बी का मतलब क्या हो गया, लाइन वोल्टेज। पहले कौन सा वोल्टेज अपेयर होता, वी आर एन हो रहा था जब फॉल्ट नहीं होता है तो अनग्राउंडेड सिस्टम के अंदर। यहाँ पर भी जब फॉल्ट नहीं हो रहा तो कौन सा वोल्टेज अपेयर होगा, इस कैपेसिटर के अक्रॉस वी वाई एन होगा। लेकिन जब फॉल्ट हो जाएगा तो यानी वाई फेज अगर ग्राउंड से रिलेटेड हो गया तो यहाँ पर इस कैपेसिटर के अक्रॉस वोल्टेज क्या हो जाएगा, तो आपका वी वाई बी यानी लाइन वोल्टेज अपेयर होने लगेगा। ये चीज़ हम लोग देखा था। दूसरा क्या देखा था हम लोग कि ये जो करंट है, ये करंट कहाँ से आएगा, तो इन दोनों से मिलकर करंट फ्लो होने लगेगा, यानी जो फॉल्ट करंट होगा इस बी फेज से होता हुआ रिटर्न आएगा, ये आपका दोनों यहाँ पर इन दोनों करंट का सम हो जाएगा। यानी यहाँ पर जो करंट हो रहा है पहले नॉर्मल स्थिति में जब फॉल्ट नहीं हो रहा है तो आपका I R C यानी charging current across R phase हो रहा था, यहाँ पर आपका आई वाई सी हो रहा था यानी charging across charging current across आपका वाई फेस, लेकिन जब फॉल्ट होने लगा तो अब कौन सा करंट, आई आर बी, ये बी फेस के अंदर जाएं तो यहाँ पर कौन सा करंट, आई आर बी, और यहाँ पर I Y B current flow होने लगा। और नॉर्मल जो करंट होता है चार्जिंग करंट, उससे इसकी वैल्यू आपकी अधिक होती है और फॉल्ट करंट की वैल्यू भी अधिक होती है, जिसको हम लोग फेजर डायग्राम के अंदर दिखाते थे। तो फेजर डायग्राम के अंदर क्या देखा है कि जब नॉर्मल स्थिति होगा तो ईच कैपेसिटर के अक्रॉस क्या होगा आपका voltage V R N, V Y N and V B N, तीन वोल्टेज अपेयर होगा और तीनों आपका 120 डिग्री का फेज डिस्प्लेसमेंट होगा, तीनों की मैग्नीट्यूड की वैल्यू भी सेम होगी। लेकिन जैसे ही फॉल्ट हो गया तो फॉल्ट होने की स्थिति में बी फेज के क्रॉस वोल्टेज क्या हो गया, जीरो हो गया। लेकिन आर फेज के क्रॉस क्या हो गया, यानी इस कैपेसिटर के क्रॉस कौन सा वोल्टेज अपेयर होने लगा, तो लाइन वोल्टेज यानी V R B voltage appear होने लगा। तो यहाँ पर देखिए वोल्टेज दिखाते हैं वी आर बी, और दूसरा कौन से इस कैपेसिटर के क्रॉस कौन सा वोल्टेज, तो वी वाई बी, तो हमने दिखा दिया वी वाई, यानी ये दोनों वोल्टेज क्या हो गया, लाइन वोल्टेज। पहले फेज वोल्टेज था, दूसरे बार आपका जब फॉल्ट हो जाता है तो लाइन वोल्टेज। तो लाइन वोल्टेज आपके मालूम होगा, आपको नेटवर्क के अंदर पढ़ा होगा कि लाइन वोल्टेज आपका रूट थ्री टाइम्स ज़्यादा होता है फेज वोल्टेज। तो ये एक बड़ा प्रॉब्लम आपका होता है अनग्राउंडेड सिस्टम के अंदर कि जो हेल्दी फेजेस है उस हेल्दी फेज, यहाँ पर फॉल्ट नहीं हुआ, लेकिन जैसे ही किसी एक फेज के अंदर फॉल्ट होगा तो जो हेल्दी फेजेस है उस हेल्दी फेज का भी वोल्टेज रूट थ्री टाइम्स बढ़ जाएगा, यानी उसके क्रॉस लाइन वोल्टेज अपेयर होने लगेगा। और जैसे ही वोल्टेज की वैल्यू बढ़ जाएगी तो उसके क्रॉस लगा हुआ इंसुलेटर डैमेज हो सकता है, उसके क्रॉस फ्लैश ओवर हो सकता है, आपका इंसुलेटर पंक्चर हो सकता है, यानी सिस्टम के अंदर एक तरह का प्रॉब्लम क्रिएट हो जाएगा, क्योंकि हम लोग यहाँ पर फेज वोल्टेज पहले हो रहा था और सडनली लाइन वोल्टेज अपेयर होने लगा। लेकिन अगर हम लोग ये एक बड़ा एडवांटेज आपको ग्राउंडेड सिस्टम के अंदर मिल जाएगा कि यदि आप क्या कर देंगे, इसको ग्राउंड कर देंगे, यहाँ पर न्यूट्रल को लेकर ग्राउंड कर देंगे, तो जो हेल्दी फेज है उस हेल्दी फेज के क्रॉस आपका इस फॉल्ट, किसी भी एक फेज के अंदर फॉल्ट होगा तो आपका हेल्दी फेसेस के अंदर रिमेनिंग फेज वोल्टेज ही मेंटेन रहेगा। किस तरह से, तो मान के चलिए यहाँ पर आपका क्या हुआ, यहाँ पर हमने इसको ग्राउंडेड कर दिया है। ग्राउंड करने के बाद यदि इस फेज के क्रॉस आपका फॉल्ट होता है तो इसका तो जीरो हो गया, लेकिन यहाँ पर देखिए चूंकि पहले से ये यहाँ से नहीं टकराएगा, अब क्या हो रहा है, ये तो आपका अर्थ से टकराया तो ये तो ग्राउंडेड था तो ये अपना सर्किट को क्लोज कर लिया, बाकी यहाँ पर इसका कोई प्रभाव, यानी पहले बी फेज से इसका संपर्क हो जा रहा था, लेकिन ये तो ग्राउंड के साथ है तो अभी भी इसका जो ग्राउंड के साथ हो गया तो यहाँ पर जो वोल्टेज अपेयर होगा तो अब आपका लाइन वोल्टेज नहीं होगा। यदि ग्राउंडेड सिस्टम होगा तो हेल्दी फेस के अंदर भी रिमेनिंग आपका क्या होगा, फेज वोल्टेज ही अपेयर होगा, क्योंकि बी फेज आपका क्या ग्राउंडेड है, जीरो पोटेंशियल पर है, तो आपका आर बी भी अगर मानते तो बी जीरो पोटेंशियल पर, तो यहाँ पर रिमेनिंग क्या होगा आपका जो वोल्टेज होगा इसके क्रॉस वो क्या होगा, वी आर एन ही रहेगा, यानी आपका फेज वोल्टेज रहेगा। तो एक बड़ा एडवांटेज आपको क्या मिल जाता है, यदि सिस्टम को आप ग्राउंडेड कर देते हैं तो फॉल्ट होने के बाद भी हेल्दी फेज के अंदर आपका फेज वोल्टेज ही अपेयर होगा, लाइन वोल्टेज अपेयर नहीं होगा। ठीक है, दूसरा चीज क्या एडवांटेज मिलेगा आपको, यहाँ पर देखिए करंट की वैल्यू जो थी वो करंट की वैल्यू हम लोग क्या देखा था, जो चार्जिंग करंट नॉर्मल स्थिति में था और बाद में जब फॉल्ट होगा तो यहाँ पर का जो करंट था आर आई आर बी, ये आई आर बी की वैल्यू क्या होगी, रूट थ्री टाइम्स आपका चार्जिंग करंट के ज़्यादा होगा। तो पहले करंट हम लोग यहाँ पर दिखाते थे, आई आर बी हम लोग दिखाया या 90 डिग्री लीड करेगा रिस्पेक्टिव वोल्टेज से और वी आर बी से, और आपका आई वाई बी 90 डिग्री लीड करेगा रिस्पेक्टिव वोल्टेज यानी वी वाई बी से। ठीक है, और इन दोनों का जो फेजर सम होगा वो फॉल्ट करंट होगा जिसको हम I F से नोट कर रहे हैं। तो हम लोग वहां पर क्या नोटिस किया था कि जो आपका आई आर बी है फॉल्ट होने के बाद जो करंट है वो चार्जिंग करंट से कितना होता है, रूट थ्री टाइम्स ज़्यादा होता है। और यहाँ पर भी आई वाई बी आपका क्या होगा, ये भी रूट थ्री टाइम्स ज़्यादा होगा। और जो फॉल्ट करंट है दोनों का समीशन यहाँ पर जब neutral grounded नहीं है तो उस समय जो फॉल्ट करंट होगा ये फॉल्ट करंट की वैल्यू चार्जिंग करंट से थ्री टाइम्स ज़्यादा होगा। अब इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पर ध्यान रखिएगा, यही जो चार्जिंग करंट है थ्री टाइम्स ज़्यादा हो जाता है और इसकी वैल्यू लगभग चार से छः एम्पेयर हो जाती है। तो ये करंट आपका क्या करता है, आपका आर्किंग ग्राउंड उत्पन्न कर देता है। आर्किंग ग्राउंड क्या था आपको हम पहले भी बताया था, यानी यदि आपका क्या हो जाए कोई इंसुलेटर लगा हुआ है और इंसुलेटर आपका कहाँ पर रखा होता है तो क्रॉस आर्म के ऊपर रखा होता है, इस क्रॉस आर्म के बीच में और यहाँ पर कोई कंडक्टर गया हुआ है और यहाँ पर हम लोग क्या कंसीडर कर रहे हैं, चार्जिंग करंट कंसीडर कर रहे हैं, कैपेसिटर फॉर्म हो रहा है। तो किसी कारणवश यदि यहाँ पर फॉल्ट हो जाता है लाइन और अर्थ, ये लाइन हो गया और ये आपका अर्थ हो गया, और यहाँ पर आपका क्या हो रहा है, ये चार्जिंग करंट फ्लो हो रहा है और इस चार्जिंग करंट की वैल्यू थ्री आई सी है। तो यदि आपका नॉर्मल यानी फॉल्ट हो गया और फॉल्ट होने के बाद ख़त्म भी हो जाता है तभी ये करंट आपका क्या हो जाएगा, मेंटेन रहेगा और इस इंसुलेटर को पूरी तरह से फेलवर कर देगा। तो ये जो आपका इफेक्ट होता है इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, आर्किंग ग्राउंड बोलते हैं। तो ये आर्किंग ग्राउंड क्यों हो जा रहा है, क्योंकि आपका फॉल्ट होने की स्थिति में जो चार्जिंग करंट था वो थ्री टाइम्स हो जा रहा है और यही थ्री टाइम्स करंट की वैल्यू चार से छः एम्पेयर होता है, तो आपका कंप्लीटली इंसुलेटर को ब्रेक डाउन कर देता है और आपका फॉल्ट खत्म होने के बाद भी करंट फ्लो होता रहता है, तो इसी को आप लोग आर्किंग ग्राउंड कहते हैं। लेकिन आप क्या देखेंगे, यदि हम लोग इसको ग्राउंडेड कर देते हैं, यानी न्यूट्रल को जब ग्राउंड कर दिया जाएगा या अर्थ कर दिया जाएगा, तो ना यहाँ पर रूट थ्री टाइम्स करंट की वैल्यू ज़्यादा होगी और ना ओवरऑल फॉल्ट करंट की वैल्यू थ्री टाइम्स होगी। तो क्या होगा, ये वाला अगर यहाँ से हुआ तो ये करंट इस तरह से फॉलो होगा, इन दोनों का समीशन नहीं जा रहा यहाँ पर, ये तो अपना सेपरेट है, यहाँ से फॉल्ट हुआ तो इस तरह से करंट रिटर्निंग पाथ इसको पूरा अपना मिल जाएगा, यानी यहाँ पर किसी भी प्रकार का आर्किंग ग्राउंड नहीं होगा। तो एक बड़ा एडवांटेज हमको मिलता है यदि सिस्टम को यानी न्यूट्रल को ग्राउंड कर दिया जाता है तो एक तो सबसे पहले हम लोग बात किया जो फेज वोल्टेज है वो हेल्दी फेज के अंदर फेज वोल्टेज ही मेंटेन रहेगा, और जो आपका आर्किंग करंट है यानी आर्किंग ग्राउंड, वो आर्किंग ग्राउंड पूरी तरह से एलिमिनेट हो जाता है यदि न्यूट्रल को ग्राउंड कर देते हैं तो। तो ये सारा फेजर डायग्राम, सर्किट डायग्राम पहले भी बात कर चुके थे। अब कुछ एडवांटेज हमने लिखा है, यानी इसी चीज़ को समराइज किया गया है, उसको हम लोग एक बार देख लेते हैं। तो आपका पहला पॉइंट हम लोग क्या लिखा है, फर्स्ट पॉइंट के अंदर हमने लिखा है क्या, voltage of healthy phase are limited to the normal value, यानी जो नॉर्मल वैल्यू पहले थी यानी फेज वोल्टेज था, वो फॉल्ट होने के बाद भी फेज वोल्टेज ही मेंटेन रहेगा, उसके अंदर किसी भी प्रकार का वोल्टेज का इंक्रीमेंट नहीं होगा, यानी लाइन वोल्टेज अपेयर नहीं होगा। तो पहला एडवांटेज आपको मिलता है कि यदि न्यूट्रल को ग्राउंड कर दीजिएगा तो हेल्दी फेज का जो वोल्टेज है वो नॉर्मल बना रहेगा, यानी फेज वोल्टेज ही उसके क्रॉस अपेयर होगा। ठीक है, यानी इस तरह का आप तीन फेज अगर मानते हैं तो दोनों दो बाकी जो इंसुलेटर लगा हुआ था उसके क्रॉस किसी भी प्रकार का वोल्टेज का इंक्रीमेंट नहीं होगा, और वोल्टेज इंक्रीमेंट नहीं हो रहा है तो आपका इंसुलेटर आपका सुरक्षित रहेगा और इंसुलेटर के फेलवर होने का चांसेस कम रहेगा। ये पहला। दूसरा एडवांटेज हमको क्या मिलता है, आर्किंग ग्राउंड इज एलिमिनेटेड. यदि न्यूट्रल को आप अर्थ कर देंगे तो करंट की वैल्यू नहीं बढ़ेगी, यानी थ्री आईसी नहीं होगा, केवल आपका आईसी यानी फॉल्ट करंट है वही होगा, और उसकी वजह से आर्किंग ग्राउंड नहीं होगा, यानी आर्किंग ग्राउंड पूरी तरह से एलिमिनेट हो जाएगा। तो दूसरा बड़ा एडवांटेज हमको मिल जाता है न्यूट्रल को ग्राउंड करने या अर्थ करने से कि आर्किंग ग्राउंड एलिमिनेट हो जाता है। तीसरा, अगर आर्किंग ग्राउंड नहीं हो रहा है या आपका हेल्दी फेसेस, आपका हेल्दी फेस के अंदर वोल्टेज की वैल्यू नॉर्मल बनी हुई है, तो उससे आपको क्या फ़ायदा हुआ कि life of insulation increases, hence less maintenance. आपका जो इंसुलेशन फेलवर होने का चांसेस है, ब्रेकडाउन होने का, फ्लैश ओवर होने का चांसेस है, वो डिक्रीज हो जाएगा और इंसुलेशन का लाइफ जो होगा वो इंक्रीज होगा, और इंसुलेशन का लाइफ इंक्रीज यानी पूरे सिस्टम का जो है लाइफ इंक्रीज होगा और मेंटेनेंस की ज़रूरत कम पड़ेगी।
और इंसुलेशन फेलियर नहीं होगा तो कंटिन्यूटी यानी सप्लाई आपका कंटिन्यूअस रहेगा और किसी भी प्रकार का आपका सप्लाई के अंदर इंटरप्शन नहीं होगा, तो कंटिन्यूटी ऑफ सप्लाई आपकी इंक्रीज हो जाएगी, या इसी को आप क्या बोल सकते हैं, increase the, improve the reliability of system. यदि neutral को आप ग्राउंड कर देते हैं तो वोल्टेज की वैल्यू इंक्रीज नहीं होगी, आर्किंग ग्राउंड नहीं होगा और आपका सिस्टम की जो रिलायबिलिटी है वो बढ़ जाएगी, या आप बोल सकते हैं कंटिन्यूटी ऑफ सप्लाई बढ़ जाएगी। और क्या है हमारा फ़ायदा है, as the fault current is more. अब देखिए यहाँ पर फॉल्ट होता है तो फॉल्ट होगा तो ये डायरेक्टली कनेक्टेड हो गया अर्थ से, तो फॉल्ट की वैल्यू आपका हाई रहती है। लेकिन फॉल्ट हाई है तो हमको प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि इस फॉल्ट की करंट की वैल्यू जब हाई होगी तो आसानी से यहाँ पर लगा हुआ जो आपका रिले होगा वो बहुत आसानी से उसको डिटेक्ट कर लेता है, और जैसे ही रिले डिटेक्ट कर लेगा तो इंटरप्शन यानी सर्किट को ओपन कर देगा और हमको पता चल जाएगा कहीं प्रॉब्लम हो रहा है। तो हमारा जो रिले है वो बहुत आसानी से उसको सेंस कर लेता है। यदि neutral आपका अर्थ रहेगा, फॉल्ट करंट की वैल्यू हमको पर्याप्त मिल जाएगी। तो as the fault current is more, earth fault relay can easily detect the fault current या फॉल्ट, ठीक है। तो नॉर्मल अगर अर्थ ग्राउंडेड नहीं होगा तो चार्जिंग करंट को डिटेक्ट करना बहुत डिफिकल्ट होता है, लेकिन यदि आपका neutral ग्राउंडेड होगा तो आपका कंप्लीट सर्किट बनेगा और जो रिले लगा होगा उस रिले को बहुत आसान, वो रिले बहुत आसानी से उस फॉल्ट करंट को डिटेक्ट कर पाएगा। तो as fault current more, earth fault relay can easily detect the fault, यानी फॉल्ट आसानी से डिटेक्शन होगा तो आपका सिस्टम सुरक्षित रहेगा। Next, over voltage due to lightning can easily discharge to the ground. अब आपका ग्राउंड यहाँ पर क्या होगा, तो यदि किसी लाइन के ऊपर आपका क्या हो जाए, लाइटनिंग स्ट्रोक हो जाए, तो अर्थ आपका किया हुआ होगा, neutral आपका ग्राउंडेड किया हुआ होगा, तो वो neutral वाला पाथ चूज करेगा और सिस्टम आपका सुरक्षित रहेगा। यदि आपका neutral को हम लोग अर्थ ग्राउंड नहीं करते हैं तो सिस्टम के अंदर अगर लाइटनिंग हो तो उसको कोई अलग से पाथ यानी ग्राउंड का पाथ नहीं मिलेगा और सिस्टम को वो डैमेज कर देगा। तो अगर यदि over voltage due to lightning can easily discharge to the ground, ground में कब जाएगा, जब आपका neutral ग्राउंडेड रहेगा तब, ठीक है। और आपको क्या बेनिफिट एडवांटेज मिला, provide safety to the personal, personal and the equipment. जो भी पर्सन है या इक्विपमेंट है उसके अंदर क्या होगा, सेफ्टी बढ़ गया। क्यों सेफ्टी बढ़ गया कि यहाँ पर आर्किंग ग्राउंड एलिमिनेट हो गया और जो वोल्टेज है वो हेल, हेल्दी फेस के अंदर वोल्टेज की वैल्यू नहीं बढ़ रही है, इसीलिए आपका इसके अंदर इक्विपमेंट या कोई पर्सन है तो उसको शॉक लगने का चांसेस कम हो जाता है, सेफ्टी बढ़ जाती है। इसके अलावा the neutral point remains stable. क्यों स्टेबल हो गया, क्योंकि अब neutral को आपने क्या कर दिया, अर्थ कर दिया तो आपको मालूम होगा अर्थ का पोटेंशियल क्या होता है, ऑलवेज जीरो होता है। तो जीरो पोटेंशियल पर आपने कर दिया, इसीलिए यहाँ पर का जो न्यूट्रल पॉइंट है वो स्टेबल रहेगा, उसकी पोटेंशियल वैल्यू जीरो मेंटेन रहेगी। यदि न्यूट्रल आप तो है लेकिन न्यूट्रल को अर्थ नहीं करेंगे, ग्राउंड नहीं करेंगे, तो यदि फॉल्ट की स्थिति में उसकी स्टेबिलिटी बिगड़ सकती है, अनस्टेबल हो सकता है। इसीलिए यदि ग्राउंडेड कर देते हैं तो न्यूट्रल पॉइंट क्या होगा, हमेशा स्टेबल रहेगा, यानी उसकी पोटेंशियल हमेशा जीरो मेंटेन रहेगी। इसके अलावा बाई एडिंग, अभी एक पॉइंट यहाँ पर आ रहा था क्या, जब फॉल्ट हो जाता है तो जो करंट की वैल्यू है, चूंकि यहाँ पर डायरेक्टली शॉर्ट हो जा रहा है तो डायरेक्टली शॉर्ट होगा तो करंट की वैल्यू कुछ बढ़ती है, लेकिन यदि हम क्या कर दें, इट्स इम्प्रूव यहाँ पर by adding resistance reactance in neutral path fault current can be easily control. यदि हमारे पास क्या कर दें, न्यूट्रल के साथ हम यहाँ पर रेसिस्टेंस लगा देते हैं या रिएक्टेंस लगा देते हैं तो उसकी सहायता से हम लोग क्या कर सकते हैं, बहुत आसानी के साथ हम लोग जो फॉल्ट करंट है इस फॉल्ट करंट को लिमिट कर सकते हैं, रोक सकते हैं, कंट्रोल कर सकते हैं। तो फॉल्ट करंट की वैल्यू तो हाई होती है, एक तो रिले बहुत आसानी से सेंस कर लेगा, इसके अलावा आपका हम रेसिस्टेंस या रिएक्टेंस लगाकर हम लोग क्या कर सकते हैं, उस फॉल्ट करंट को भी लिमिट कर सकते हैं, उसकी वैल्यू को कम कर सकते हैं। लेकिन कब, जब न्यूट्रल अर्थ रहेगा, ग्राउंडेड रहेगा तब ना, न्यूट्रल अभी आप कनेक्ट ही नहीं किया तो आप फॉल्ट करंट को कैसे आप कंट्रोल कर पाएंगे। तो ये सारा एडवांटेज तभी हमको मिलता है जब न्यूट्रल को हम क्या कर देते हैं, अर्थ करते हैं, ग्राउंड करते हैं। तो ये बहुत सारा एडवांटेज हमको मिलता है यदि हम न्यूट्रल को ग्राउंड करते हैं, न्यूट्रल को अर्थ करते हैं तो। इसीलिए ऑलवेज क्या होगा, जो भी आपका अल्टरनेटर होगा उसके न्यूट्रल को हम लोग ग्राउंड कर देते हैं और आपका ट्रांसमिशन लाइन में किसी प्रकार का फॉल्ट होगा तो आसानी से डिटेक्ट हो जाएगा, उसके फॉल्ट करंट को रिएक्टेंस या रेसिस्टेंस लगाकर लिमिट कर लिया जाएगा। तो आई होप आपको ये सारी चीज़ क्लियर हो रही होगी। और नेक्स्ट हम लोग क्लास के अंदर फिर इसका हम लोग यदि रेसिस्टेंस लगाएंगे तो क्या फ़ायदा होगा, किस तरह से, यानी एक तो आपका डायरेक्टली बगैर हम लोग रेसिस्टेंस लगाकर भी कर सकते हैं जिसको सॉलिड grounding कहा जाएगा, और इसके अलावा रेसिस्टेंस लगा के भी ग्राउंड कर सकते हैं, रिएक्टेंस लगा कर ग्राउंड कर सकते हैं। तो अलग-अलग मेथड है जो नेक्स्ट लेक्चर के अंदर हम लोग उसको देखेंगे और उसका फेजर डायग्राम भी देखेंगे। आज के लिए इतना ही, थैंक यू।